टाटा ने CM योगी से मिलाया हाथ। Ayodhya में बनेगा मंदिरों का म्यूजियम। योगी सरकार ने लगाई मुहर। मौलानाओं में भड़की आग। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। रामनगरी Ayodhya लगातार विकास की नई नई गाथाएं लिख रही हैं और इस विकास में बीजेपी और CM योगी का सबसे बड़ा हाथ है। इसी के साथ अब योगी सरकार साढ़े सात सौ करोड़ खर्च कर कुछ ऐसा करने वाली है जो Ayodhya के साथ पूरे देश के लिए खास है। आपको बता दें कि राम मंदिर निर्माण और Ayodhya में हो रहे विकास के साथ अब Ayodhya में विश्व स्तरीय मंदिरों का म्यूजियम बनने जा रहा है। तो आज बात हो गई Ayodhya को मिलने वाली इसी साढ़े सात सौ करोड़ की सौगात की। तो चलिए शुरू करते हैं। Ayodhya वैसे तो एक छोटा सा जिला है, लेकिन इसका इतिहास बहुत बड़ा और खास है। हिंदू धार्मिक स्थलों में रामनगरी Ayodhya हमेशा से अहम रही है, लेकिन अब इसका भव्य और दिव्य रूप दुनिया के सामने आ रहा है। राम मंदिर के बाद Ayodhya का विकास लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसी बीच Ayodhya के लिए एक और बड़ी खबर सामने आई है। राज्य सरकार ने Ayodhya के लिए एक बड़ा प्रस्ताव मंजूर कर लिया है। Ayodhya में मंदिरों का एक बड़ा संग्रहालय बनने जा रहा है, यानी कि मंदिरों का म्यूजियम बनने वाला है। ये म्यूजियम टाटा समूह द्वारा बनाया जाएगा, जिसमें तकरीबन साढ़े सात सौ करोड़ रुपए का खर्च आएगा। जहां बीते दिन Uttar Pradesh की योगी सरकार के मंत्रिमंडल ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस महत्वपूर्ण फैसले के संबंध में जानकारी यूपी सरकार के X हैंडल पर दी गई है। पोस्ट में बताया गया है कि विश्व स्तरीय मंदिर संग्रहालय के निर्माण और संचालन हेतु भूमि के उपयोग का लाइसेंस दिए जाने के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। म्यूजियम के फैसले को लेकर Uttar Pradesh के पर्यटन मंत्री जयवीर सिंह ने बताया कि टाटा समूह को Museum Of Temples के लिए एक रुपए के टोकन अमाउंट पर 90 सालों के लिए जमीन लीज पर दी जाएगी। इस संग्रहालय का निर्माण सरयू नदी के किनारे 50 एकड़ की जमीन पर बनेगा। इसके लिए पर्यटन विभाग की तरफ से एक रुपए सालाना पर 90 सालों के लिए जमीन लीज पर दी जा रही है, जो 90 साल तक के लिए और बढ़ा दी जा सकती है। उन्होंने कहा कि Ayodhya एक विश्व स्तरीय धार्मिक और आध्यात्मिक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो रहा है। यहाँ आज की तारीख में जो भी पर्यटक आते हैं वो राम जन्मभूमि, कनक भवन, हनुमानगढ़ी तक ही सीमित रहते हैं, पर हम चाहते हैं कि पर्यटकों को Ayodhya में और भी आकर्षक चीजें देखने को मिले। ये म्यूजियम अत्याधुनिक होगा और उसे अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप बनाया जाएगा। इसमें पूरे देश की मंदिर परंपरा, इतिहास की झलक दिखेगी। म्यूजियम में भारत के प्रसिद्ध मंदिरों के स्थापत्य और इतिहास की जानकारियां प्रदर्शित की जाएंगी। म्यूजियम में लाइट एंड साउंड शो की भी व्यवस्था की जाएगी। वहीं इस म्यूजियम के निर्माण को लेकर Tata Sons ने कहा है कि वो अपने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि सीएसआर फंड से साढ़े छह सौ करोड़ रुपए खर्च कर टेम्पल म्यूजियम बनाएंगे। ये म्यूजियम Ayodhya की सदर तहसील के मांझा जामतारा गांव के में बनाया जाएगा। इसके साथ गांव के आसपास और भी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होगा। इसके लिए लगभग 100 करोड़ रुपए खर्च होंगे, यानी कुल मिलाकर साढ़े सात सौ करोड़ का निवेश किया जाएगा। वहीं Ayodhya के बुनियादी ढांचे और सीवेज सिस्टम को ठीक करने के लिए भी तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। CM Yogi Adityanath की अध्यक्षता में हुई मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में इन प्रस्तावों को मंजूरी दी गई है। इसके लिए Ayodhya के अट्ठाईस हजार घरों को सीवेज सिस्टम से जोड़ा जाएगा। सीवेज सिस्टम विकसित करने का ये काम अधिकतर Ayodhya के कैंट क्षेत्र में होगा। नगर विकास मंत्री ए के शर्मा ने बताया कि Ayodhya में मंदिर और आसपास के क्षेत्र में पहले से ही एक सौ तैंतीस करोड़ की योजना चल रही है, जिसे बीस हजार घरों को जोड़ा गया है। दूसरे चरण में बाकी हिस्सों को कवर किया जाएगा। इसमें एसटीपी, पंप स्टेशन आदि भी बनाए जाएंगे। साथ ही कैबिनेट ने Ayodhya में एक और वीवीआईपी गेस्ट हाउस के निर्माण के लिए भी राज्य संपत्ति विभाग को पर्यटन विभाग की जमीन निःशुल्क उपलब्ध कराने का फैसला किया है। योगी सरकार ने नोएडा में ग्यारह दशमलव पाँच छह किलोमीटर की मेट्रो लाइन और आगरा प्रयागराज इंडस्ट्रियल नोड्स जैसे कुल चौवालीस डिपार्टमेंट प्रोजेक्ट को मंजूरी दी है। वहीं आपको बता दें कि Uttar Pradesh का Ayodhya शहर धार्मिक पर्यटन का प्रमुख केंद्र बनकर उभरा है। Ayodhya का धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व सदियों से रहा है, जो बहुत पुराना है। राम मंदिर के निर्माण के साथ इस शहर का महत्व और भी ज्यादा बढ़ गया। अब मंदिर संग्रहालय के निर्माण से Ayodhya का आकर्षण और भी बढ़ेगा और ये एक प्रमुख पर्यटन स्थल के रूप में उभरेगा। इस संग्रहालय के माध्यम से पर्यटक भारत की समृद्धि, धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहर को नजदीक से देख सकेंगे। इसी साल दो हज़ार चौबीस में जनवरी से प्रतिदिन दो लाख से ज्यादा पर्यटक Ayodhya आ रहे हैं। श्री राम जन्मभूमि परिसर, कनक भवन और हनुमानगढ़ी पर्यटकों के आकर्षण का मुख्य केंद्र है, जहां Ayodhya में राम मंदिर के लोक लोकार्पण के बाद से ही वहां पहुंचने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में बहुत ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। दो हज़ार इक्कीस में यहाँ एक करोड़ अट्ठावन लाख पर्यटक आए थे। दो हज़ार बाईस में इसकी संख्या बढ़कर दो करोड़ चालीस लाख और दो हज़ार तेईस में पांच करोड़ पिछहत्तर लाख हो गई। वहीं बाईस जनवरी को राम मंदिर के लोकार्पण के बाद से लगभग पांच महीनों में ही दो करोड़ से अधिक श्रद्धालु आ चुके हैं। Tata Sons की तरफ से Ayodhya में विश्व स्तरीय भारतीय मंदिर संग्रहालय के निर्माण और परिसर के विकास के लिए कुल साढ़े सात सौ करोड़ व्यय किए जाने का प्रस्ताव किया गया है। मालूम हो कि टाटा समूह द्वारा इस म्यूजियम को बनाए जाने का प्रस्ताव सबसे पहले पिछले साल सामने आया था। तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस परियोजना से अवगत कराया गया था। पीएम मोदी को ये प्रस्ताव बहुत ज्यादा पसंद आया था। उसके बाद Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के साथ वरिष्ठ अधिकारियों को विस्तार से परियोजना के बारे में बताया गया और अब खबर है कि इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। उम्मीद की जा रही है कि जिस तरह यात्री राम मंदिर प्रभु के दर्शन करने आते हैं, वैसे ही वो Ayodhya में आकर म्यूजियम को भी देखेंगे और इससे ये जगह एक पर्यटक स्थल के तौर पर और भी ज्यादा विकसित होगी। वहीं राम मंदिर के बारे में बताएं तो मंदिर का काम भी 2025 तक समाप्त होने वाला है। वहीं पहली मंजिल का काम जुलाई के आखिर तक पूरा होने वाला है। वहीं आपको बता दें कि Tata Group किसी काम में पीछे नहीं रहता। ग्रुप के मन में जो आता है वो उसे पूरा करके ही रहता है। देश के सबसे पुराने कारोबारी घराने में से एक Tata Group किसी पहचान का मोहताज नहीं है। रसोई में इस्तेमाल होने वाले नमक टाटा सॉल्ट के पैकेट से लेकर आसमान की सैर कराने वाले एयर इंडिया के विमान तक ये नाम आपको दिख ही जाएगा। आधुनिक भारत के निर्माण में बड़ी भूमिका निभाने वाले इस बिजनेस ग्रुप की कंपनियों ने देश के नए संसद भवन और Ayodhya के राम मंदिर निर्माण में भी अहम रोल निभाया है। टाटा प्रोजेक्ट को इस काम के लिए अवार्ड भी हासिल हुए हैं। Ayodhya राम मंदिर निर्माण में Tata Group का बहुत बड़ा हाथ रहा है। Ayodhya की तस्वीर बदलने की जिम्मेदारी Tata Group ने उठाई थी। आपको बता दें कि मंदिर के निर्माण की जिम्मेदारी Larsen and Toubro L and T को मिली थी और टाटा कंस्ट्रक्शन कंपनी को एल एंड टी के काम को परखने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। वहीं Ayodhya में लगभग बन चुका राम जन्मभूमि तीर्थ मंदिर में टाटा कंसल्टिंग इंजीनियर्स मंदिर परियोजना के लिए मैनेजमेंट कंसल्टेंट के तौर पर काम कर रहे हैं। प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर देश के सबसे बड़े उद्योगपति रतन टाटा भी मौजूद रहे। इस दौरान Tata Group की कंपनी ने एक ऐसा ऐलान किया जिसे पूरे व्यापार जग में हलचल मच गई, सब हक्के बक्के रह गए। इस मौके पर उनकी company Indian hotels company limited ने बड़ा ऐलान किया। कंपनी ने Uttar Pradesh के Ayodhya शहर में तीसरा होटल खोलने के लिए अनुबंध की घोषणा की। वहीं आपको बता दें कि Ayodhya के राम मंदिर से पहले Tata Group की कंपनी टाटा प्रोजेक्ट ने भारत के नए संसद भवन के निर्माण का ठेका अपने नाम करके इसे बनाया था। टाटा प्रोजेक्ट ने संसद के निर्माण की टेंडर प्रक्रिया में एल एंड टी की आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए की बोली के मुकाबले आठ सौ पैंसठ करोड़ नब्बे लाख रुपए की बोली लगाकर कॉन्ट्रैक्ट अपने नाम किया था, कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया था। हालांकि इसे पूरा होते होते ये बजट बढ़कर रिपोर्ट्स के मुताबिक करीब 1200 करोड़ तक पहुंच गया था और बीते 19 सितंबर 2023 में इसमें संसद की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर कर जरूर बताएं। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.